जी मेरा सवाल ये है कि इंसान अच्छा कैसे बनता है? आसान तरीके से समझाएँ।
सवाल अच्छा किया है कि achcha insan kaise bane सकता है। तो देखिए, हम सब के अंदर ईश्वरीय रचना है। जिस मालिक ने हमें बनाया है उसने हमारे अंदर अपनी रचना को रचा है। जैसे अच्छाई में सुकून, बुराई से बेचैनी, घबराहट, गलती पर पछतावा, शर्म का मादा, हया का मादा। इसी रचना रचना पर चलकर हम इस कायनात में अपने सच्चे बनाने वाले मालिक के आदेश को, उसके धर्म आदेश को पहचान सकते हैं और समझ सकते हैं कि कौन सा धर्म सच्चा है। और इसी रचना पर चलकर हम अच्छे इंसान बन सकते हैं। अल्लाह ताला ने, ईश्वर ने हमारे अंदर जो रचना बनाई है, इसी रचना पर चलकर हम अच्छे इंसान बन सकते हैं और अपने सच्चे बनाने वाले मालिक का जो आदेश है, क्योंकि आज दुनिया में हम देख रहे हैं किस कदर धर्म के नाम पर धोखा फैला हुआ है। ज़्यादातर दुनिया के अंदर धर्म के नाम पर धंधा बना हुआ है, झूठा ज्ञान फैला हुआ है। इस दुनिया में ऊपर ऊपर धोखा और झूठ है, सच्चाई नीचे ढकी हुई है। जब इंसान जो अपने अंदर जो बनाई हुई रचना है ईश्वर की, अल्लाह ताला की, इस रचना के आधार पर जब अल्लाह की खोज करता है तो वो सही इस्लाम दीन हक को पहचान लेता है, चाहे वो दुनिया में कहीं भी हो। क्योंकि हर बच्चा दुनिया में कहीं भी पैदा हो वो मुस्लिम पैदा होता है। मुस्लिम का मतलब क्या है? जिस मालिक ने उसके अंदर अपनी रचना को रचा है, अच्छाई पर चल, बुराई से बच, शर्म का मादा, हया का मादा, तमाम जितनी भी चीज़ें रचना है ईश्वर की, इस रचना पे चलने वाले को मुस्लिम कहते हैं। समझ लें बात को हम, जो हर इंसान के अंदर है कि नहीं, सबका मालिक एक है कि नहीं, तो हर इंसान के अंदर उस मालिक की, उस अल्लाह ईश्वर की रचना है कि नहीं, इसी रचना पर चलने के लिए चलने वाले को मुस्लिम कहते हैं। अब इसी रचना को जो अधूरी है दुनिया में, हम देखते हैं कि बुराई का माहौल है, इस रचना के आधार पर इंसान अच्छाई बुराई को समझ नहीं पाता कि मैं कैसे अच्छाई पर चलूँ, कैसे बुराई पर चलूँ। इसी रचना के आधार पर अल्लाह के कानून हर ज़माने में धरती पर होते हैं। वो जब खोज करता है अल्लाह ताला की, अपने बनाने वाले की, तो वो फिर पहचान लेता है कि वाकई जो है, जो मेरे अंदर रचना है यही आदेश है, यही मेरे बनाने वाले का आदेश है। जैसे आज के दौर में हम देखें कुरान मजीद है, और जब इंसान माँ के पेट से लेकर और मौत तक जीवन जीने के सारे कानून, धर्म आदेश संसार के सच्चे मालिक ने बताए हैं, इंसान के बनाने वाले ने बताए हैं, पेशाब कैसे करना है, खाना कैसे खाना है, पानी कैसे पीना है, पड़ोसी के साथ कैसा बर्तावा करना है, रिश्तेदारों के साथ कैसा बर्तावा करना है, जो भी जीवन जीने के तरीके हैं, आप खुद चेक करिए इस्लाम धर्म के अंदर कि क्या क्या तरीके बताए गए हैं जीवन जीने के, तो आप खुद समझ जाएंगे कि वाकई जो मेरे अंदर रचना रची हुई है, ये जो धर्म आदेश हैं ये उसी रचना पर आधारित हैं, ये मेरे सच्चे बनाने वाले के हैं। जब आप उस पर कर्तव्य करेंगे, अमल करेंगे, तो आप खुद समझ जाएंगे।
अब देखिए हमारे अंदर ईश्वरी रचना में शर्मो हया है, है कि नहीं? शर्मो हया, तो शर्मो हया में खैर ही खैर है, भलाई ही भलाई है, अच्छाई ही अच्छाई है। इंसान के अंदर जब ईश्वरी रचना के आधार पर वो अपने अंदर ईश्वरी रचना को बचा के रखेगा, अगर हया उसके अंदर होगी जो ईश्वर ने रची है उसके अंदर, अगर उसने हया अपनी नहीं मारी, हया उसके अंदर होगी, तभी वो माँ बाप की इज्जत करेगा, पड़ोसियों की इज्जत करेगा, अपने भाई बहनों की इज्जत करेगा, धरती पर सबकी इज्जत करेगा, दूसरों का अदब करेगा, दूसरों की इज्जत करेगा। शर्म हया होगी तो अल्लाह से भी डरेगा, अल्लाह के हुक्म पर चलेगा, धरती पर फसाद नहीं फैलाएगा, हैं, दूसरे का अदब करेगा, दूसरे की इज्जत करेगा, दूसरे का सम्मान करेगा, अगर शर्म हया होगी। तो याद रखें, जैसे एजेंसी से गाड़ियाँ बनती हैं, एक से पार्ट्स उनके बनते हैं, और फिर वो हर गाड़ी के अंदर, जैसे एक कंपनी की गाड़ी है तो उसके अंदर एक से पार्ट्स होते हैं, सबको हर गाड़ी को वो पार्ट्स दिए जाते हैं। इसी प्रकार से अल्लाह ताला ने, ईश्वर ने सबके अंदर अपनी रचना को बराबर रचा हुआ है। अच्छाई में सुकून, बुराई से बेचैनी, घबराहट, गलती पर पछतावा, शर्म का मादा, हया का मादा, अकड़ने का मादा, झुकने का मादा, दो रास्ते सामने कर दिए हैं। चाहे मेरा एहसान मान, यानी चाहे बनाने वाले का एहसान मान और उसका शुक्र अदा कर, उसकी इबादत कर, उसे राज़ी कर, या उसकी नाशुक्री कर। इंसान के सामने कुदरत ने दोनों रास्ते खोल रखे हैं और जीवन का समय दे दिया है, मरने के बाद असल फैसला करेगा। तो जो रचना हमारे अंदर ईश्वर ने रची है, इसी रचना के आधार पर उसके आदेश उसके पैगंबर लेके आते हैं, और ये इस उसकी तरफ से ये टेस्ट होता है, इम्तिहान होता है कि कौन मुझसे डरता है और डरकर मेरे हुक्म पे आ जाता है और स्वर्ग का हकदार बन जाता है, और कौन अकड़ जाता है, घमंड दिखाता है और मेरे हुक्म पर नहीं आता है और मरने के बाद फिर नरक की आग में झोंका जाता है। ये टेस्ट होता है अल्लाह की तरफ से हर ज़माने में। इसी तरह से अल्लाह ताला के आदेश पैगंबर लेके आए जो रचना इंसान के अंदर रची हुई है। अच्छा, अच्छा इंसान जान जाता है कि वाकई ये जो जिसने मुझे बनाया है ये उसकी तरफ से सच्चा हुक्म है उसका, तो मैं उससे डर जाऊँ, उसके हुक्म पे आ जाऊँ। और बुरा भी समझ जाता है कि यह जिसने मुझे बनाया है उसका सच्चा पैगाम है। अब वो निडर होकर नहीं मानता तो वो उसकी मर्ज़ी है, मरने के बाद नरक की आग में जाएगा। जान सब जाते हैं, क्योंकि अल्लाह के जुम्मे हैं सच और झूठ को दिखाना। जब अल्लाह ताला पैगंबर को भेजता है तो जो रचना के आधार पर जो उसका आदेश होता है वो पूरी दुनिया में, यानी जिस खित्ते में भेजा गया है, जिस जगह पे भेजा गया है, वहाँ पर अपने उस पैगाम को आम करा देता है, आम करा देता है, यानी सच और झूठ को साफ दिखा देता है, और फिर टेस्ट लेता है कौन मानता है और कौन नहीं मानता। और फिर आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे अल्लाह ताला थोड़े थोड़े दिनों के बाद सबको मौत दे देकर उठा लेता है, अच्छा हो या बुरा हो। और फिर असल ज़िंदगी मौत के बाद है, वहाँ पर फिर फैसला करेगा। जिसने जैसे कर्म किए उसको वैसे ही बदला देगा। तो भी अच्छा इंसान बनने के लिए आज के ज़माने में पूरी धरती पर इस्लाम दीन हक जो इंसान के अंदर रचना रची हुई है, उसी रचना पर आधारित है। अगर आपको अच्छा इंसान बनना है और इस जीवन की परीक्षा में पास होना है, अपने मालिक को राज़ी करना है और मरने के बाद नरक की आग से, जहन्नुम की आग से, बर्बादी के जीवन से बचना है और हमेशा कामयाबी का जीवन, स्वर्ग का जीवन, जन्नत का जीवन हासिल करना है, तो आप अपने मालिक के सामने अपने आप को समर्पित कर दें, अपने आप को झुका दें, अपना सब कुछ अल्लाह के सामने सौंप दें और अपनी मर्ज़ी छोड़कर अल्लाह की मर्ज़ी पे आ जाएं। इसी को इस्लाम कहते हैं, याद रखें। तो अल्लाह के सामने झुक जाना, इस्लाम में आ जाना, फिर मुस्लिम बन के चलना, अल्लाह के आज्ञाकारी बन के चलना, जो उसने रचना रची है, जो अल्लाह के आदेश कुरान में दिए गए हैं, उन रचनाओं उस, उस उन आदेशों पर चलना है और मुस्लिम बन के जीना है और मुस्लिम बन के मरना है, तब मरने के बाद हमें कामयाबी मिलेगी। तो भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से नसीहत हासिल करेंगे और पूरी दुनिया के बहकाए में नहीं आएंगे, अपने मालिक की तरफ दौड़ चले जाएंगे और उसके आदेश पर चलेंगे, क्योंकि मरने के बाद उसकी तरफ अकेले लौटना है। पूरी दुनिया यहाँ सब सब छूट जाएगी। याद रखें, दुनिया की कोई चीज़ मौत पर काम नहीं आएगी। यहाँ से अकेले हमें जाना है और अकेले आए थे। तो लिहाजा अगर हम अल्लाह के हुक्म पर चल के गए और उसे राज़ी करके गए, दुनिया की परवाह ना करी हमने, पूरी दुनिया अगर नाराज़ हो जाए, अल्लाह राज़ी हो जाए तो हम कामयाब हैं। पूरी दुनिया अगर राज़ी हो जाए, अल्लाह नाराज़ हो जाए तो हम नाकाम हैं। तो भाई मेहनत करें, कोशिश करें और इस्लाम धर्म का ज्ञान हासिल करें। इसलिए हम कहते हैं बार बार कि हमारे चैनल के अंदर जा कर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी से जल्दी अंधकार से निकल कर रोशनी में आएँ। और भी मैं उम्मीद करता हूँ कि सवाल का जवाब हो गया और भाई इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
उठो याद रब को करो, आँख खोलो उठो याद रब को करो, उम्र यूं ही गवाने से क्या फ़ायदा।